इस साल मध्यप्रदेश में हर तरफ आग का तांडव दिख रहा है। मध्यप्रदेश में तेजी से फैल रहे कोरोना संकर्मन के चलते डिमांड बढ़ने की वज़े से शौटेज हुए जीवन रक्षक रैमडे सिविर इंजेक्शन का संकट भी आगामे दो से तीन दिनों की भीतर खत्म हो जाएगा। जरूरत पढ़ी तो रैमडे सिविर इंजेक्शन हेलिकॉप्टर से जिलों में पहुचाएंगे। शिवराज ने कहा कि अब प्रदेश में मास को लेकर ज्यादा सकती की जाएगी। मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चौण ने कहा कि अउक्सीजन के इंतिजाम में केंदर सरकार सहयोग कर रही है लेकिन समस्या सभी जगया है। मुख्यमंतरी पियुष गयल से भी चर्चा हुई है, जरूरत पढ़ने पर राउर केला और भिलाई आदी से रेल द्वारा ऑक्सीजन स्लेंडर बुलवाए जा सकते हैं। मद्दिप्रदेश में करोनका संक्रोण बेकाबू हो गया है, बुध्भार को कॉंग्रेस की वधाइक मिन्टो होल परीसर में गांधी पृतिमा के सामने, प्रदेश में स्वास्थ सेवाओं की बधाली को लेकर दरने पर बैठे, वधायकों ने कहा कि प्रदेश के प्रतिमा पर माल्यार पन किया, इसके बाद वह सहर में रोडशोप पर निकले, रोडशोप में उनके साथ कौंग्रेस प्रतियाशी अजय टंडन की बेटी मौजूद रही, उन्होंने लोगों से कौंग्रेस के पक्ष्मी वतधान करनी के अपील की. राजदानी भोपाल में बढ़ते कोरुना संक्रमन के मामलों को देखते हुए स्वास्त ववस्थाओं में जाफा किया जा रहा है तो वहीं रैट क्रॉस हॉस्पिटल को भी कोविट केर सेंटर बनाया जा रहा है इसी को लेकर आज चिकिसा शिक्चा मंतरी विश्वास सारंग, एसी ओ मुहम्मद सुलिमान और भोपाल कलेक्टर रविनाश लावरिया ने अस्पताल पहुचकर ववस्थाओं का जाइजा लिया जबलपुर जिले में कोविट के रोक थाम और बचाव के लिए नियुक्त मद्यप्रदेश शासन के सहकारिता और लोकसिवा प्रवंद्र मंतरी डॉक्टर अरविन सिंग बदौरिया ने सरकिट हाउट में बधायकों के साथ क्राइसिस मेनेजमेंट की बैठक ली जिसमें क कोविट नियंतरन पर चर्चा की गई बैठक में बधायकों ने मंतरी से कहा कि जबलपुर की हालात बेकाबू होगा है और लाशों के धीर लग रहे हैं मद्यप्रदेश में जल्दी मौसम अपना मिजास बदल सकता है अगले 24 घंटे में राजी के कई जुलों में जोरदार बारिश हो सकती है मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि चार अलग-अलग वेदर सिस्टम एक्टिव होनी की वजह से 15 अपरैल से राजी के कई संभागों में बहुचारी पड़ सकती है